तो दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि Sukhoi S U fifty seven fighter एयरक्राफ्टों के बेस में भारत और रशिया के द्वारा जॉइंटली FGFA fighter एयरक्राफ्टों के एक डेवलपमेंट प्रोग्राम को आगे बढ़ाया जा रहा था, जिसका मकसद था भारत के लिए इंडिया स्पेसिफिक एक फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्टों को तैयार करना ताकि भारत के जरूरतों को पूरा किया जा सके। पर साल 2018 में कई तरीके के मतभेदों के कारण भारत के तरफ से अपने आप को इस प्रोजेक्ट से विड्रॉल कर लिया गया और उसके बाद रशिया अकेला ही Sukhoi S U fifty seven fighter एयरक्राफ्टों को अपने बेड़े में शामिल किया। पर दोस्तों, अब प्रोग्राम से विड्रॉल के करीबन छह साल के बाद अलग अलग रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि भारत के द्वारा अपने आप को FGFA प्रोजेक्ट से विड्रॉल करना काफी जल्दबाजी का डिसीजन था, जिस वजह से इंडियन एयरफोर्स को थोड़ा नुकसान हो रहा है और तब भारत के तरफ से किसी भी Backup Plan के बिना अपने आप को इस प्रोजेक्ट से विड्रॉल कर लिया गया था। दोस्तों, मीडिया रिपोर्टों में क्लेम किया जा रहा है कि FGFA प्रोजेक्ट के अंतर्गत केवल मात्र एक cutting edge fifth generation fighter एयरक्राफ्टों को ही भारत और रशिया के द्वारा को डेवलपमेंट मैकेनिज्म में तैयार नहीं किया जा रहा था, बल्कि इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत भारत को करीब करीब 144 नेक्स्ट जनरेशन के एयरक्राफ्ट भी मिलना था। पर साल 2018 के उस डिसीजन के बाद भारत को एक बहुत लंबे कॉन्सिक्वेंसेस का सामना करना पड़ रहा है। खास करके कोई Backup Plan ना होना ही भारत का परेशानी का सबसे बड़ा कारण बन रहा है। अब दोस्तों, FGFA फाइटर एयरक्राफ्टों के प्रोजेक्ट को इंडियन एयरफोर्स के मॉडर्नाइजेशन के लिए आगे तो बढ़ाया जा रहा था, लेकिन रिपोर्टों के मुताबिक कई सारे कारण, खास करके डिले, कॉस्ट और इवन टेक्नोलॉजी शेयरिंग को लेके दोनों देशों के बीच में मतभेद होने के वजह से भारत अपने आप को इस प्रोजेक्ट से विड्रॉल कर लिया था। पर अगर भारत इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत आगे बढ़ता तो शायद अब इंडियन एयरफोर्स के बेड़े में फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट भी होता और FGFA प्रोजेक्ट के सहारे भारत अपने स्क्वाड्रन स्ट्रेंथ को भी एनहेंस कर पाता। अब दोस्तों, फिलहाल देखा जाए तो भारत अपने फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्टों के जरूरतों को AMCA जैसे एयरक्राफ्टों के द्वारा पूरा करने के लिए आगे तो बढ़ रहा है, लेकिन पहला फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्टों के लिए भारत को करीब करीब एक दशक से भी अधिक समय, मतलब साल 2035 तक का इंतजार करना पड़ेगा। पर अगर FGFA प्रोजेक्ट के अंतर्गत भारत आज आगे बढ़ता तो शायद साल 2035 तक इंडियन एयरफोर्स के बेड़े में 144 के भी अधिक संख्या में फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट होता और इवन इंडियन एयरफोर्स अपने आप को टेक्नोलॉजिकली भी आगे ले पाता। जबकि वहीं पे आप लोगों के जानकारी के लिए ये भी बता दूं कि चाइना के द्वारा लगातार भारत के साथ लगे हुए बॉर्डर रीजन में जे ट्वेंटी जैसे एयरक्राफ्टों का डिप्लॉयमेंट किया जा रहा है और इवन चाइना पाकिस्तान को भी जे थर्टी वन जैसे एयरक्राफ्ट दे रहा है और ये भी भारत के लिए एक परेशानी बन चुका है। हालांकि फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट ना होने के कारण भारत चाइना और पाकिस्तान के इस मंसूबे को काउंटर नहीं कर पा रहा है। हालांकि वहीं पे कुछ एक्सपर्टों का ये भी मानना है कि ऐसे सिचुएशन को काउंटर करने के लिए भारत को off the shelf fifth generation के फाइटर एयरक्राफ्टों को परचेस करना चाहिए। पर यहाँ पे आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि अब एफ थर्टी फाइव जैसे फाइटर एयरक्राफ्टों को खरीदने का जो संभावना था वो लगभग लगभग समाप्त हो चुका है। मतलब भारत के पास एकमात्र option Sukhoi S U fifty seven fighter aircraft ही है और FGFA फाइटर एयरक्राफ्टों को Sukhoi S U fifty फाइटर एयरक्राफ्टों के बेस पे ही बनाया जा रहा था। मतलब अगर भारत को FGFA प्रोजेक्ट के अंतर्गत आगे बढ़ता तो आज भारत के पास चाइना को काउंटर करने के लिए भी फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट होता और थोड़ा बहुत संख्या में नहीं बल्कि काफी बड़े संख्या में एयरक्राफ्ट होता। हालांकि दोस्तों अगर इसके साथ साथ देखा जाए तो भारत के पास FGFA aircraft related technology होने पर AMCA जैसे एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट प्रोग्राम में भी इसे लेके काफी मदद मिलता। जबकि वहीं पे आप लोगों के जानकारी के लिए ये भी बता दूं कि इंडियन एयरफोर्स फिलहाल फोर्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर भी एक मुशक्कत कर रहा है और MRFA टेंडर के अंतर्गत इंडियन एयरफोर्स 114 फोर्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों को खरीदना चाहता है और इसमें भी काफी डिले हो चुका है और भारत इस प्रोजेक्ट के लिए भी कई बिलियन डॉलर खर्चा करने के लिए तैयार है। लेकिन अगर FGFA प्रोजेक्ट में भारत आज जुड़ा रहता तो एक तरफ ये 114 फाइटर एयरक्राफ्टों के टेंडर के आवश्यकताओं को भी पूरा करने के लिए FGFA कॉन्सेप्ट का उपयोग किया जा सकता था। जबकि वहीं पे जबकि वहीं पे अगर सेपरेटली कोई MRFA टेंडर नहीं होता तो नो डाउट आसानी से AMCA फाइटर एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट को भी सपोर्ट करना भारत के लिए मुश्किल नहीं होता और 114 फाइटर एयरक्राफ्टों के टेंडर के अंतर्गत अगर FGFA एयरक्राफ्टों को प्रोक्योर किया जाता तो इससे AMCA एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट के ऊपर भी किसी भी तरीके का कोई असर नहीं पड़ता या फिर फंडिंग को लेके भी भारत को चुनौतियों का सामना नहीं करना पड़ता। और वहीं पे 114 फाइटर एयरक्राफ्टों के टेंडर में भी भारत को टेक्नोलॉजिकली सोफिस्टिकेटेड और अधिक ताकतवर और एडवांस एयरक्राफ्ट मिलता, जो कि इस टेंडर के महत्व को भी और बढ़ाता। हालांकि दोस्तों FGFA प्रोजेक्ट से भारत अपने आप को बहुत सारे कारण के वजह से ही विड्रॉल किया है, जिनमें रशिया के तरफ से टेक्नोलॉजी ना शेयर करना और वर्क शेयरिंग को लेके अनाकनी करना भी शामिल है। और दोस्तों इस प्रोजेक्ट के बाद एक तरीके से आप कह सकते हैं कि AMCA फाइटर एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट के प्रोग्राम जो है वो तेज रफ्तार हुआ है और भारत अपने एयरक्राफ्टों को लेकर आत्मनिर्भर होने जा रहा है। लेकिन अगर उस दरमियान भारत के पास FGFA फाइटर एयरक्राफ्टों का कोई Backup Plan होता तो भारत के लिए ये जो विड्रॉल का डिसीजन है ये एक बेहतर डिसीजन होता, ना कि एक्सपर्टों के अंदर इस डिसीजन को लेके इस तरीके का कोई मतभेद होता। हालांकि दोस्तों भारत के कई सारे एक्सपर्टों का ये भी मानना है कि फिर से FGFA प्रोजेक्ट को रिज्यूम करना चाहिए और फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्टों के जरूरतों को या फिर कहे तो इमीडिएट जरूरतों को पूरा करने के लिए भारत को रशिया से इन एयरक्राफ्टों को खरीदना चाहिए। अब दोस्तों FGFA एयरक्राफ्टों के प्रोजेक्ट को लेकर जहां पे कई सारे अलग अलग एक्सपर्टों के अंदर अलग अलग तरीके का मतभेद है, तो वहीं पे इस दरमियान तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्टों के फायर पावर को एनहेंस करने को लेकर भी एक बड़ा खबर आ रहा है और रिपोर्ट के मुताबिक दावा किया जा रहा है कि एयरक्राफ्टों के क्लोज कॉम्बैट कैपेबिलिटी को और एनहेंस करने के लिए साल 2025 से हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्टों से डुअल रैक पेलॉन्स के टेस्टिंग को शुरू किया जाएगा, जो कि no doubt Tejas mark one A aircraft।
के मिसाइल कैरिंग कैपेबिलिटी को और एनहेंस करेगा। दोस्तों, मीडिया रिपोर्टों में क्लेम किया जा रहा है कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड फ़िलहाल तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों के आउटर पेलॉन्स में डुअल रेक पेलॉन्स को लगाने का एक तैयारी कर रहा है, जिसका टेस्टिंग साल 2025 से शुरू होगा। इवन ये भी क्लेम किया जा रहा है कि ये जो डुअल रेक पेलॉन्स है, ये basically short range air to air missile या फिर कहे तो क्लोज कॉम्बैट मिसाइलों को कैरी करेगा और ऐसे हर एक पेलॉन्स, एक सिंगल पेलॉन्स में दो एसरैम या फिर कहे तो पाइथन फाइव जैसे मिसाइलों को कैरी करने में मदद करेगा, जिससे कि तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों के जो क्लोज कॉम्बैट कैपेबिलिटी है वो करीब करीब दुगना हो जाएगा। बताया जा रहा है कि इन पेलॉन्स को इंटीग्रेट करने से पहले हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा विंड टनल में ऑलरेडी इन पेलॉन्स के साथ एक स्केल मॉडल को टेस्ट किया जा चुका है और टेस्ट के दरमियान एयरक्राफ्ट के एरोडायनामिक परफॉर्मेंस को लेकर डेटा को जहां पे गैदर किया गया तो वहीं पे मिसाइल सेपरेशन के दरमियान किस तरीके से ये एयरक्राफ्ट के एरोडायनामिक परफॉर्मेंस के ऊपर असर डालेगा वो भी जांचा गया है। और टेस्ट के सफलता के बाद अब हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के सामने सभी रास्ता साफ हो चुका है और हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड अब एक तरीके से इन पेलॉन्स को इंटीग्रेट करने के लिए भी तैयार हो चुका है। हालांकि विंड टनल टेस्ट के अलावा हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा कंप्यूटर सिमुलेशन टेस्ट को भी अंजाम दिया गया है और इन दोनों टेस्टों से डेटा को गैदर करने के बाद ही हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड फिजिकली इन पेलॉन्स को लगा के टेस्ट करने का तैयारी कर रहा है और रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि नेक्स्ट ईयर मतलब साल 2025 के शुरुआती समय में इन डुअल पेलॉन्स को लगा के एयरक्राफ्टों के टेस्टिंग के काम को भी शायद शुरू कर दिया जाए। हालांकि ऑपरेशनल एयरक्राफ्टों में इन पेलॉन्स को लगाने के लिए थोड़ा और इंतजार करना पड़ सकता है, पर नो डाउट दोस्तों इससे इंडियन एयरफोर्स के तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्टों के क्षमता में कई गुना वृद्धि होगा। अब दोस्तों ऐसे पेलॉन्स को लगाने पर तेजस मार्क वन और मार्क वन ए और अधिक मात्रा में क्लोज कॉम्बैट मिसाइलों को कैरी कर पाएगा और इससे एयरक्राफ्टों के जो डॉग फाइट कैपेबिलिटी है वो तो एनहेंस होगा ही, साथ में एयरक्राफ्टों के लिए मिसाइलों को लेके जो संभावना है वो और बढ़ जाएगा। अब दोस्तों हर एक पेलॉन्स में अगर दो एसरैम या फिर कहे तो दो पाइथन फाइव जैसे क्लोज कॉम्बैट मिसाइलों को इंटीग्रेट किया जाता है तो इससे तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्ट और अधिक मात्रा में टारगेटों को रैपिड रिस्पॉन्स के तहत एंगेज कर पाएगा, जो कि नो डाउट इन एयरक्राफ्टों के फ्रंटलाइन भूमिका को भी इंडियन एयरफोर्स के बेड़े में और बढ़ाएगा। फिलहाल अगर तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले क्लोज कॉम्बैट मिसाइलों को देखा जाए तो दो पेलॉन्स में पाइथन फाइव जैसे मिसाइलों को इस्तेमाल किया जा सकता है, जबकि चार पेलॉन्स में एसरैम मिसाइलों का उपयोग किया जा सकता है। और ये डुअल रैक पेलॉन्स का उपयोग करने पर आने वाले समय में तेजस मार्क वन ए चार पाइथन फाइव या फिर कहे तो आठ एसरैम जैसे मिसाइलों को कैरी कर सकेगा। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि भारत के द्वारा तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्टों में डुअल रैक पेलॉन्स को इंटीग्रेट करने के बाद ये तेजस एयरक्राफ्टों की क्षमता को कितना बढ़ाएगा, कमेंट करके अपने राय अवश्य दीजिए। दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।